नमस्कार। बीए पार्ट तृतीय वर्ष के विद्यार्थियों का आज के व्याख्यान में स्वागत है। आज हम हमारे पूर्व के व्याख्यान को आगे बढ़ाते हैं। पूर्व में मैंने आपको बताया था कि कार्ल मार्क्स का जो द्वंद्वात्मक भौतिकवाद की पद्धति है, जिसके आधार पर कार्ल मार्क्स ने समाज विज्ञानों को अध्ययन करने की पद्धति दी और इस पद्धति की दो विशेषताएँ, समग्रता और परिवर्तनशील गतिशीलता एवं परिवर्तनशीलता पर चर्चा हम कर चुके थे। आज इसकी जो तीसरी विशेषता है, परिमाण, परिणात्मक से गुणात्मक परिवर्तन, उस पर चर्चा करेंगे। कार्ल मार्क्स का मानना है कि विकास की प्रक्रिया सरल और सीधी रेखा में ना होकर परिमाणात्मक से गुणात्मक परिवर्तन लिए होती है। अर्थात विकास की जो रेखा है उसमें परिवर्तन परिमाणात्मक से गुणात्मक दोनों तरह के होते हैं। छोटे से छोटा परिमाणात्मक परिवर्तन बड़े से बड़े गुणात्मक परिवर्तन को उत्पन्न कर सकता है और यह विकास या परिवर्तन कार्ल मार्क्स का मानना है सीधे या सरल तरीके से नहीं होकर शीघ्रता से या एकाएक होता है। अर्थात द्वंद्वात्मक भौतिकवाद की पद्धति की यह विशेषता मानती है कि छोटे से छोटा परिमाणात्मक परिवर्तन बड़े से बड़ा गुणात्मक परिवर्तन कर सकता है और यह परिवर्तन एक सीधी सरल रेखा में ना होकर या धीरे धीरे ना होकर या सरल तरीके से ना होकर तीव्रता से और अचानक होता है। अर्थात यह पद्धति क्रांति की बात करती है। इसीलिए कार्ल मार्क्स को क्रांतिकारक विचारक कहा गया। कार्ल मार्क्स क्रांति की बात करते हैं और द्वंद्वात्मक भौतिकवाद की जो पद्धति है वह इसका प्रमुख विशेषता रखती है। चौथी जो विशेषता है वह है निषेध से निषेध का नियम।
द्वंद्वात्मक पद्धति में यह जो चौथी विशेषता है, यही द्वंद्व है, यही द्वंद्ववाद है। सभी प्राकृतिक और सामाजिक वस्तुएँ तथा घटनाओं में आंतरिक विरोध निहित होता है और उनमें अंतर्निष्ठ भी होता है, अर्थात कोई भी प्राकृतिक घटना है, कोई भी सामाजिक वस्तु है या घटना है, उनके अंदर विरोध अंतर्निष्ठ होगा, विरोध आंतरिक होगा, ऐसा ही है पद्धति मानती है। प्रत्येक वस्तु और घटना का निषेधात्मक और सकारात्मक वाद, प्रतिवाद, विकास और विनाश का पक्ष होता है। निषेध से निषेध का नियम यह भी मानता है कि कोई भी प्राकृतिक वस्तु या घटना या कोई भी सामाजिक वस्तु या घटना निषेधात्मक और सकारात्मक वाद और प्रतिवाद से गुजरती है, विकास और विनाश से गुजरती है। अर्थात परिवर्तन प्रकृति का अपरिहार्य घटना है। प्रत्येक वस्तु में, प्रत्येक घटना में, प्रत्येक सामाजिक वस्तु में, प्रत्येक सामाजिक घटना में परिवर्तन निश्चित है और यह परिवर्तन उस वस्तु के अंतर, अंतर्निष्ठ अंतर्निष्ठ वाद, प्रतिवाद और संवाद की प्रक्रिया के माध्यम से होता है। इसे एक बार फिर समझेंगे। द्वंद्वात्मक भौतिकवाद की जो चौथी विशेषता है, निषेध से निषेध का नियम, यह द्वंद्वात्मक प्रक्रिया को स्पष्ट करती है। इस विशेषता के अनुसार प्रत्येक प्राकृतिक वस्तु, घटना, सामाजिक वस्तु और घटना के अं-, अंदर आंतरिक विरोध निहित होता है, अर्थात उस घटना या वस्तु में परिवर्तन का भाव आंतरिक होता है, जो कि द्वंद्ववाद की प्रक्रिया से गुजरता है, अर्थात वाद, प्रतिवाद और संवाद की प्रक्रिया से गुजरता है और यह प्रक्रिया निरंतर चलती है। उदाहरण के लिए कार्ल मार्क्स जब समाजों का वर्गीकरण प्रस्तुत करते हैं तो प्रत्येक समाज की अगली अवस्था को पहली अवस्था के साथ द्वंद्वात्मक प्रक्रिया के माध्यम से समझाते हैं और कहते हैं कि संपत्ति संबंधों के विकास ने पूर्व की अवस्थाओं को कमज़ोर किया और नए उत्पादन संबंधों को विकसित किया और उत्पादन संबंधों के परिवर्तन से नई समाज व्यवस्था का आविर्भाव हुआ। प्राचीन समाज, प्राचीन आदिम समाज, जिसे कार्ल मार्क्स साम्यवादी समाज कहते थे और कहते थे कि यह वर्गविहीन समाज है। इस समाज में धीरे-धीरे उत्पादन शक्तियों ने उत्पादन संबंधों को परिवर्तित किया, जिसका परिणाम दास समाज के रूप में सामने आता है। दास समाज में संपत्ति संबंध में परिवर्तन आने से, अर्थात उनके अंदर वाद प्रतिवाद की स्थिति उत्पन्न होने से अगला जो संवाद स्थापित होता है वह सामंती समाज है। और सामंती समाज में भी जब वाद प्रतिवाद और संवाद की प्रक्रिया चलती है तो उसका परिणाम पूंजीवादी समाज। अब कार्ल मार्क्स कहते हैं कि पूंजीवादी समाज में भी वाद प्रतिवाद और संवाद की प्रक्रिया चलेगी, अर्थात पूंजीवादी अवस्थाओं में भी उत्पादन के साधन और उत्पादन की शक्तियों के मध्य जो संघर्ष होगा, उस संघर्ष का परिणाम नई सामाजिक व्यवस्था होगी, जिसे कार्ल मार्क्स साम्यवादी अवस्था कहते हैं, समाजवाद अवस्था कहते हैं। अर्थात कार्ल मार्क्स अब तक के ज्ञात समाजों के अध्ययन के आधार पर अगले समाज की भविष्यवाणी भी अपनी इस अध्ययन पद्धति द्वंद्वात्मक भौतिकवाद के माध्यम से करते हैं। इस तरह निषेध से निषेध की प्रक्रिया चलती रहती है और एक नई अवस्था जन्म लेती रहती है। यह द्वंद्वात्मक भौतिकवाद की पद्धति जब अब तक के ज्ञात इतिहासों पर लागू की जाती है तो इसे ऐतिहासिक द्वंद्वात्मक भौतिकवाद कहा जाता है। और इसी पद्धति के माध्यम से जब वर्ग संघर्ष की, जब प्रत्येक समाज में, चाहे वह प्राचीन समाज हो, दास समाज हो, सामंती समाज हो, पूंजीवादी समाज हो, के आंतरिक अध्ययन करते हैं तो दो वर्गों की बात कार्ल मार्क्स करते हैं और वहाँ ये स्पष्ट करते हैं कि किस तरह इन दो वर्गों में वाद, प्रतिवाद और संवाद की स्थिति नई अवस्थाओं को जन्म देती है। इस तरह कार्ल मार्क्स की जो द्वंद्वात्मक भौतिकवाद की पद्धति है, इस पद्धति की ये जो चार विशेषताएं हैं, पूर्णता समग्र, परिवर्तन गतिशीलता एवं परिवर्तनशीलता, परिमाणात्मक से गुणात्मक परिवर्तन और निषेध से निषेध का नियम, इन्हें आपको कंठस्थ करना है, याद करना है, समझना है, तभी कार्ल मार्क्स को संपूर्ण रूप से हम समझ पाएंगे। और आने वाली जो इसकी अगली दो अवधारणाएं हैं जो आपके पाठ्यक्रम में भी सम्मिलित हैं, वर्ग संघर्ष और ऐतिहासिक द्वंद्वात्मक भौतिकवाद, दोनों ही अवधारणाओं का आधार द्वंद्वात्मक भौतिकवाद पद्धति है। यह पद्धति समझना थोड़ा कठिन है, लेकिन आप पाठ्य पुस्तकों के, मेरे व्याख्यान के मदद से इस पद्धति को समझ पाएंगे, ऐसा मेरा मानना है। अब आगे कार्ल मार्क्स की इस द्वंद्वात्मक भौतिकवाद की जो पद्धति है, इस पद्धति में कुछ कमियां हैं, कुछ इसकी आलोचनाएं हैं। हम पहली आलोचना पर चलते हैं। द्वंद्वात्मक भौतिकवाद की अवधारणा अत्यंत गूढ़ है। मार्क्स इसे कहीं भी समझा नहीं पाए। इसे समझने के लिए हीगल के आदर्शवाद को समझना होगा। अर्थात द्वंद्वात्मक भौतिकवाद की जो पद्धति का जो मूल आधार है वह द्वंद्ववाद है और इसे मार्क्स ने हीगल से लिया है। इसलिए द्वंद्वात्मक भौतिकवाद की पद्धति को समझना कठिन हो जाता है, अर्थात यह पद्धति रहस्यमयी हो पद्धति बन जाती है जब तक कि आप हीगल के दर्शन को या हीगल के आदर्शवाद को नहीं समझेंगे। अर्थात कार्ल मार्क्स की द्वंद्वात्मक भौतिकवाद की पद्धति को समझने के लिए हीगल के द्वंद्वात्मकता या हीगल के आदर्शवाद को समझना आवश्यक है। बिना हीगल के द्वंद्वात्मक आदर्शवाद को समझे बिना आप कार्ल मार्क्स के द्वंद्वात्मक भौतिकवाद को नहीं समझ सकते। इस पद्धति का जो मानना है कि परिवर्तन अतिशीघ्र होते हैं, अचानक होते हैं, अर्थात क्रांतिकारी होते हैं, गलत है। समाज व्यवस्था में या प्राकृतिक विज्ञानों में यह देखा गया है कि कुछ परिवर्तन एक लंबे समय की उपज होते हैं, अर्थात भूकंप आना अचानक तो होता है लेकिन एक लंबे समय का परिणाम होता है। इसी तरह समाज व्यवस्था में सामाजिक समस्याओं का आना, सामाजिक समस्याओं का दूर होना, सामाजिक समा, सामाजिक समाज में घटने वाली घटनाओं का अध्ययन करने से, समाज में आने वाले परिवर्तनों का अध्ययन करने से यह भी ज्ञात हुआ कि वे परिवर्तन एक लंबे समय में धीरे धीरे हुए हैं, ना कि अचानक या एकाएक हुए हैं। अर्थात इस पद्धति का यह भाव कि परिवर्तन क्रांतिकारी होते हैं मानना गलत है, यह इस पद्धति की दूसरी आलोचना है। अब हम तीसरी आलोचना पे चलते हैं। यह पद्धति भौतिकवाद को अत्यधिक महत्व देती है। भौतिकवाद को अत्यधिक महत्व देना सही नहीं है और आध्यात्म, आध्यात्मिक एवं सामाजिक मूल्यों की यह पद्धति अवहेलना करती है। इस पद्धति का मानना ही यही है कि अस्तित्व प्राथमिक है और आत्मा, विचार और चेतना सेकेंडरी हैं, द्वितीयक हैं, परंतु यह देखा गया है समाज विज्ञानों में कि आध्यात्मिकता भी प्राथमिक है और उसको सेकेंडरी नहीं माना जा सकता। इसी कारण यह पद्धति भौतिकवाद को अत्यधिक महत्व देती है और भौतिकवाद को अत्यधिक महत्व देकर आध्यात्मवाद को नकारती है। यह भी इसकी बहुत बड़ी आलोचना है। अब हम अंतिम आलोचना पे चर्चा करेंगे। पदार्थ में प्रतिवाद या परिवर्तन आंतरिक शक्तियों के स्थान पर बाह्य शक्तियों के द्वारा भी होते हैं। इस पद्धति का यह मानना है, जब मैं आपको निषेध से निषेध की विशेषता पर चर्चा कर रहा था, तब मैंने आपको बताया था कि प्रत्येक पदार्थ में, प्रत्येक वस्तु में, चाहे वह सामाजिक हो या प्राकृतिक हो, में विरोध अंतर्निष्ठ होता है, आंतरिक होता है और यही विरोध वाद प्रतिवाद और संवाद की प्रक्रिया के माध्यम से गुजरता है और समाज में या प्रकृति में परिवर्तन लाता है। मानना गलत है। बहुत से ऐसे परिवर्तन प्राकृतिक प्रकृति में भी हुए हैं और समाज में भी हुए हैं जो आंतरिक ना होकर बाह्य होते हैं, अर्थात बाहर से किए जाते हैं, अर्थात किसी भी आयुध के माध्यम से भूकंप लाया जा सकता है, जल प्रवाह को तेजी से छोड़कर बाढ़ की स्थिति उत्पन्न की जा सकती है। इसी प्रकार समाज में भी परिवर्तन जो हैं उनको बाह्य तरीके से नियंत्रित या परिवर्तित किया जा सकता है। इसलिए इस पद्धति का यह मानना कि परिवर्तन आंतरिक शक्तियाँ के माध्यम से होता है गलत है। परिवर्तन बाह्य शक्तियों के माध्यम से भी किया जा सकता है। आज के लेक्चर में इतना ही। धन्यवाद।